मुक्तार के भाई गाजेपूर से सफा प्रत्याशी अफ़ाल अंसारी का बोटिंग के बीच बड़ा दावा 4 जून को दिल्ली में किसकी बन रही सरकार अफ़ाल ने चौकाने वाला दे दिया बयान उत्रप्रदेश में लोगसबाद चुनावो के आखरी चरण यानी साथवे फेस में 13 लोगसबाद सीटों पर मद्दान हो रहा एंसीटों पर यूपी की कई हॉट सीट शामिन है जिनमें गाजेपूर लोगसबाद सीट भी यूपी के हॉट सीट बनी हुई है यहां से सपाने मुक्तार अंसारी के भाई अफसाल अंसारी को मैदान में उतारा है अफसाल अंसारी साल 2019 में गाजेपूर से बसपाद के टिकट पर चुनाव जीते थे इस बीच अब अफजाल अंसारी साथफे चरण की बोटिंग के बाद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को लेकर बड़ा बयान दे रहे हैं गाज़ेपुर से सपाव मिद्वार अफजाल अंसारी का कहना कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की वारांसी लोकसबा सीट पर भी फाइट बनी हुई है अफजाल अंसारी ने कहा है इस लोकसबा चुना में इंडिया गटवंदन क्लेन सुईप करने जा रहा अपने मताधिकार का प्रियोग करके हर मद्दाता को इसी तरह खुश होना चाहिए क्या सूचने की बात है धूप बहुत है गर्मी बहुत है उपर वाले से प्रातना कर रहा था कि आप कुछ ऐसा इंतजाम करिए कि मौसम खुड़ा ठंदा हो जाए अफजार अंसारी ने कहा मौसम में बहुत गर्मी है उपर वाले से प्रातना कर रहा था आप कुछ ऐसा इंतजाम कीजे मौसम थोड़ ठंदा हो जाए यही नहीं अफजार अंसारी ने दावा किया चार जून को इंडिया गडवन्दन की सरकार बन रही बदादे गासेपुर में जहार सपा ने अफजार अंसारी को टिकट दिया है तो वही भाज़पा ने पारसनात राय को चुनावी मैदान में उता रहा है आज यस सीट पर भी मदान हो रहा है लोगसवा चुनावू का परणाम 4 जून को आएगा दुनिया के सबसे बड़े लोगतांतिक देश में अपने मतादिकार का प्रियोग करके हर मदाता को इसी तरह खुश होना चाहिए सर बदान चेहिते तो सोच रहेते पता जी क्या सोचने की बात है धूप बहुत है गर्मी बहुत है उपर वाले से प्रात्ना कर रहा था कि आप कुछ ऐसा इंतजाम करिये कि मौसम खुड़ा थंदा हो जया राजनीती तो दिल्ली में चाहर तारीक का इंतजार करिये इंडिया गडबन्हन की सरकार आ रही है कर रही है